Hello coders, welcome back to the channel. इस वीडियो में हम लोग Arithmetic Operators के बारे में बात करेंगे। जो हमारी जावास्क्रिप्ट programming है ना, इसमें जो हम लोग कैलकुलेशंस करते हैं, मैनिपुलेशन करते हैं नंबर्स के, वो सारा करने के लिए हम लोग Arithmetic Operators का यूज़ करते हैं। डिफरेंट टाइप ऑफ अगर बिजनेस लॉजिक हम लोग लगा रहे हैं, है ना, अलग अलग टाइप के कैलकुलेशन, तो सारे Arithmetic Operators के थ्रू होते हैं। इस वीडियो में हम लोग एक शॉर्ट में सारे Arithmetic Operators को देखेंगे कि किस तरह इनका यूज़ होता है और किस तरीके से हम लोग इसका यूज़ करते हैं। ओके, तो मैंने क्या किया हुआ है, एक operators.js की एक फाइल बनाई हुई है, है ना, इंडेक्स में कनेक्टेड है एंड मेरा लाइव सर्वर ऑन है विजुअल स्टूडियो कोड में। चलिए operators.js file में चलते हैं और एक एक करके बात करते हैं। मैंने यहाँ पे कमेंट आउट करके रखा हुआ है सारे ऑपरेटर्स को, ताकि मैं इजीली आपको बता सकूँ एक एक करके एक एक के बारे में। तो इसको आप सबसे पहले मत देखिए, सबसे पहले एक बेसिक सा स्ट्रक्चर लेते हैं हम लोग, बेसिक सा अर्थमेटिक ऑपरेशन करते हैं हम लोग। लेट से मैं एक वेरिएबल लेता हूँ x और उसको मैं क्या करता हूँ, वैल्यू असाइन करता हूँ 3। बाय the way जो ये इक्वल्स टू है, ये एक असाइनमेंट ऑपरेटर है। ओके, इस तरीके के ऑपरेटर्स के बारे में भी हम आगे आने वाले वीडियोस में बात करेंगे। ये वीडियो पर्टिकुलरली अर्थमेटिक ऑपरेशन को डेडिकेट करते हैं, इसलिए इसको आप सिर्फ ये जान लीजिए कि असाइनमेंट ऑपरेटर का काम क्या होता है। अगर x is equal to 3 मैंने लिखा है तो इसका मतलब मैं क्या कर रहा हूँ, 3 वैल्यू x variable को मैं असाइन कर रहा हूँ, मतलब x की वैल्यू अब हो गई 3, है ना। इस तरीके से असाइनमेंट ऑपरेटर काम करता है। ओके, तो let's say x equal to 3, then let y equals to 4, ठीक है। एंड मैं एक नया थर्ड वेरिएबल बनाता हूँ जिसमें मैं क्या करता हूँ, x plus y करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ क्या हो रहा है, मैं एडिशन ऑपरेटर का यूज कर रहा हूँ, ठीक है। तो क्या कर रहा है, ये दोनों वैल्यू को ऐड कर रहा है और z में असाइन कर दे रहा है, ठीक है। और अगर हम लोग इसको देखें नॉर्मली तो कंसोल लॉग के थ्रू हम लोग देख सकते हैं इसकी वैल्यू। तो यहाँ पे हम लोग z को प्रिंट करा देते हैं एंड इंस्पेक्ट कर लेते हैं और हम लोग कंसोल पे चलते हैं। ये देखिए यहाँ पे 7 आ गया, 4 और 3 को ऐड कर दिया इसने 7। इस तरीके से आपके डिफरेंट ऑपरेटर्स जावास्क्रिप्ट में दिए हुए हैं। जैसे ये प्लस हो गया, अभी हमने एडिशन किया है ना। सेम हम लोग क्या कर सकते हैं, सब्सट्रैक्शन कर सकते हैं, क्योंकि सेकंड ऑपरेटर हमारे पास जो है सब्सट्रैक्शन ऑपरेटर है, ठीक है। यहाँ पे क्या हुआ है कि जैसे मैथ्स में होता है, स्मॉल वैल्यू से हमने लार्जर वैल्यू को सब्सट्रैक्ट किया तो माइनस आ गया, है ना, 3 - 4 equals to -1। Same हमारे पास नेक्स्ट ऑपरेटर है मल्टीप्लिकेशन का। तो मल्टीप्लिकेशन के लिए हम लोग क्या करते हैं, एस्ट्रिक्स का यूज करते हैं, एस्ट्रिक्स सिंबल का। तो अगर मैं यहाँ पे एस्ट्रिक्स सिंबल यूज करूँ तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, 12 आ जाएगा, मल्टीप्लाई हो गया। Then ये एक्सपोनेंशियल का एक नया ऑपरेटर 2016 में ऐड हुआ था, है ना, वर्जन में। ये क्या करता है आपका, ये क्या करता है, एक्सपोनेंशियल कैलकुलेशन करता है। मीन्स अगर मैं यहाँ पे x और डबल एस्ट्रिक्स y करूँ, इसका मतलब क्या होगा, आप खुद ही देख लीजिए। 81 क्या हुआ यहाँ पे, यहाँ पे क्या हो गया, अगर मैं यहाँ पे कमेंट करके आपको बताऊं तो यहाँ पे क्या हो रहा है, 3 है जो उसका जो पावर है, मतलब इसका पावर क्या हो जाता है, 4 हो जाता है। इसमें इसका मतलब क्या है, इसका पावर 4 हो रहा है, इसका मतलब कि 3 आपका 4 टाइम मल्टीप्लाई हो जाता है, इसके पावर में 4 आ गया है ना, आपने मैथ्स किया हुआ है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, 3 into 3 into 3 into 3, तो 3 टू पावर 4। तो इस तरीके के ऑपरेशंस के लिए हम लोग double asterisk exponentiation operator use करते हैं, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा ये। नेक्स्ट ऑपरेटर क्या होता है, डिवीजन ऑपरेटर। तो डिवीजन ऑपरेटर क्या करता है, आपका डिवाइड करने का काम करता है, है ना। ये देखिए नॉर्मली 3 डिवाइड बाई 4 और जो भी वैल्यू आ गई वो शो हो गई। तो नेक्स्ट ऑपरेटर देखते हैं हम लोग, मॉड्यूल्स ऑपरेटर, ठीक है। मॉड्यूल्स ऑपरेटर क्या करता है, अगर मैं यहाँ पे मॉड्यूल्स ऑपरेटर लगा दूं, ठीक है, तो देखते हैं क्या आता है। यहाँ क्या आ रहा है हम लोग को, 3 आ रहा है। तो मॉड्यूल्स ऑपरेटर क्या करता है, दो आफ्टर डिवीजन जो रिमाइंडर होता है वो हम लोग को एज अ वैल्यू वो z को असाइन कर देता है। तो अब ये याद रखिए, मॉड्यूल्स ऑपरेटर का यूज करके हम लोग रिमाइंडर को एज अ रिमाइंडर फाइंड करते हैं, ऐसा याद रखिए, ठीक है। Then next operator है इंक्रीमेंट ऑपरेटर। इंक्रीमेंट ऑपरेटर क्या करता है, आपका वैल्यू को इंक्रीमेंट कर देता है 1 से। लाइक अगर मैं यहाँ पे y plus plus कर दूं, इसको ऐसा करके लिख दूं y plus plus, तो इसका मतलब क्या है, ये इसका मतलब ये है कि ये क्या कर रहा है, y equals to y plus 1, ये ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा है। ये देखिए इस तरीके से y की वैल्यू में ही एक ऐड कर रहा है। और अगर मैं यहाँ पे माइनस माइनस कर दूं तो सेम यहाँ पे माइनस हो जाएगा, y की वैल्यू में ही एक माइनस हो गया। तो इस तरीके से increment and decrement operator work करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि कैसे एक लंबा एक्सप्रेशन है वो कैसे सॉल्व होता है। <clears throat> Like मैं क्या करता हूं, let's say z equals to, मैं क्या करता हूं x plus y, then क्या करते हैं इंटू 3 ऐसा कर देते हैं, ठीक। Then console Y को इसको मैं क्या कर देता हूँ, कमेंट आउट कर देता हूँ, और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, z की वैल्यू देखता हूँ। तो यहाँ पे क्या आ रहा है, 12 आ रहा है। 12 कैसे आ रहा है? आप मैथमेटिकल कैलकुलेशन करते हैं तो क्या होता है, सबसे पहले हमारा डिवाइड और इनटू का प्रोसेस होता है। यहाँ पे हम लोग इसको भी कमेंट कर देते हैं, then देखते हैं क्या आता है। देखिए 15 आया। 15 कैसे आया? हम लोग देखिए कैलकुलेशंस क्या करते हैं, जो भी ऑपरेशन होते हैं, मतलब अर्थमेटिक ऑपरेशन कर रहे हैं हम लोग, तो हम लोग लेफ्ट से राइट की ओर जाते हैं, ये याद रखिए आप, ठीक है। ये तो याद रखिए, प्लस ये भी ध्यान दीजिए आप कि प्रायोरिटीज किसको सबसे पहले मिलती है। तो देखो अगर यहाँ पे एडिशन के साथ साथ मल्टीप्लिकेशन भी है तो हम लोग लेफ्ट से राइट की ओर जाएंगे, लेकिन सबसे पहले हम लोग मल्टीप्लिकेशन का ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। तो यहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले y into 3, इसका मतलब क्या हो जाएगा, 4 मल्टीप्लाई कर लेंगे 3 से सबसे पहले, ऐसा ये होगा सबसे पहले, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, इसका वैल्यू आ जाएगा हमारे पास 12। Then क्या करेंगे, इसमें क्या हो जाएगा ऐड, इसमें ऐड हो जाएगा x का वैल्यू, तो ये आ जाएगा 15। इस तरीके का परफॉर्मेंस होता है, ठीक है। और अगर यहाँ पे नॉर्मल माइनस होता इस तरीके से, तो यहाँ क्या हो गया, 4 आ गया। तब ये क्या होता, नॉर्मल लेफ्ट टू राइट ही जाते हैं हम लोग। मीन्स यहाँ पे क्या हो जाता, x की वैल्यू then y की वैल्यू, तो 3 प्लस 4 क्या हो गया 7, then उसमें -3 हो जाता 4। तो इस तरीके से नॉर्मली हम लोग कैसे जाते हैं, लेफ्ट टू राइट जाएंगे, लेकिन हम लोग देखेंगे प्रायोरिटीज किसको देना है। तो जो सारा कैलकुलेशन होता है प्रेसिडेंस ऑर्डर के थ्रू होता है, है ना। अगर सेम प्रेसिडेंस ऑर्डर है तो लेफ्ट टू राइट जाएंगे, लाइक यहाँ पे हो रहा है, है ना, प्लस एंड माइनस का प्रेसिडेंस ऑर्डर सेम है तो लेफ्ट टू राइट जाएंगे। और अगर प्रेसिडेंस ऑर्डर में चेंजेस है, लाइक अगर यहाँ पे पैरेंथेसिस आ जा रहा है, है ना, एंड तो जिस भी ऑपरेटर का प्रेसिडेंस ऑर्डर ज्यादा होगा, है ना, वो सबसे पहले ऑपरेट होगा, then उसके बाद उससे लोअर प्रेसिडेंस ऑर्डर वाला ऑपरेशन होगा परफॉर्म, ठीक है। तो जो प्रेसिडेंस ऑर्डर की लिस्टिंग है मैं क्या करूंगा, कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, वहां से आप चेकआउट कर लेना, ठीक है। और अगर वीडियो पसंद आए हुए तो इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।